Welcome back to my YouTube channel. तो भाई कैसे हैं आप? I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत बढ़िया तरीके से चल रही होगी। तो भाई 2 अप्रैल फर्स्ट शिफ्ट का जो मेरा Exam हुआ है उसका anylasis लेके सामने आप, आपके सामने आ गया हूँ। कल आज सुबह ही मैं घर पहुँचा हूँ, मतलब लगभग मुझे एक दिन डिले हो गई थी मेरी ट्रेन, मुझे लेट हो गया, नहीं तो भाई कल ही डाल देता मैं। और किन किन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे बहुत डिटेल में बात करने वाली है, आपको किन गलतियों पर ध्यान रखना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट लिए हैं कि ये पेपर कैसा आ रहा है, क्या Pettern भाई चेंज हुआ है, ठीक। उसके साथ साथ भाई नए टॉपिक जो ऐड हुए हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं अपन। क्या Pettern, क्या प्रॉब्लम आ रही है ये भी बताऊंगा आपको। Score कम होने का कारण सबसे बड़ा क्या है वो अब मुझे शायद मुझे समझ में आ गया, मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आपको अगर लगेगा भाई तो आप उससे चीज़ें सीखने को आप, आपको मिल सकती हैं, ठीक है। किन बातों का आपको ध्यान रखना जिससे आपके 10 प्लस नंबर आ जाएंगे। जितने मेरे आए हैं भाई उससे आप 10 प्लस ही करके आओगे। जो गलती मैंने की वो तो आप करना ही मत, ठीक है। उसके बाद किन गलतियों से आज आ, किन गलतियों से आप आपसे हो सकती है जो गलती आपसे, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। मेरा Score क्या रहा ये सबसे मैं आपको बताने वाला हूँ मेरा Score क्या रहा, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं भाई। वहाँ मैं आपको बताने का <clears throat> किन किन लोगों को कमेंट के रिप्लाई करूँ, पर मैंने सोचा कि वीडियो बनाता हूँ और प्रॉपर मैं उसी में सब चीज़ें भाई आपकी जो टॉपिक हैं और आपके जो पॉइंट है, जो आपके कन्फ्यूजन है भाई इसमें क्लियर करने का प्रयास करूँगा। लास्ट में आपको बताऊंगा कि टेस्ट का भाई क्या बेनिफिट देखने को मिला। टेस्ट का अगर आप टेस्ट लगा रहे हो तो क्या उसका वाकई में बेनिफिट देखने को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, और रिव्यू आप जो देखते हो, डेली anylasis देखते हो, उससे क्या बेनिफिट मिल रहा है, ठीक है। ये सभी बातों का मैं आपको बताने वाला हूँ। और पहली बार चैनल पे आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एमपी के आप कोई भी Exam को टारगेट रहे भाई, इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। आपको वैकेंसी, एडमिट कार्ड और बहुत सारी अपडेट मैं आपको शेयर करता रहता हूँ, और साथ ही भाई अपनी स्ट्रेटजी शेयर करता रहता हूँ जहाँ से आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट देखने को मिल जाता है। तो बात करें भाई anylasis की, <clears throat> मैंने ये पेपर जो भाई कल ही, मतलब इसको तो मैंने कल ही लिख लिया था स्टेशन में बैठे बैठे, क्योंकि वहाँ मेरे को जितना याद था मैंने लिख लिया था, और कुछ ऐड किया हूँ घर आते आते बस में, क्योंकि मेरे को जो जो याद आते जा रहा था मैं यहाँ पे लिखते जा रहा था। बात करें मैथ्स की, तो मैथ्स की भाई जहाँ तक मुझे याद है पैंतीस से उनचालीस टॉपिक, मतलब पैंतीस से उनचालीस क्वेश्चन थे। आप इसको लगभग एवरेज पैंतीस ही मान के चलें, क्योंकि ये चार क्वेश्चन मुझे अभी भी डाउट में आ रहे हैं कि वो मैनेजमेंट के थे कि मैथ्स के थे, क्योंकि मैनेजमेंट में भी भाई क्वेश्चन न्यूमेरिकल से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपको बताने वाला हूँ मैं। बात करें साइंस की, साइंस में लगभग ट्वेंटी क्वेश्चन थे भाई, रीजनिंग में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन थे, उसके बाद जीके में आपका ट्वेंटी वन क्वेश्चन थे। जीके का लेवल भाई कल से बढ़ गया है, कल से मतलब मेरी शिफ्ट में मेरे को देखने को मिला बड़ा, क्योंकि मैं <clears throat> anylasis को जब से फॉलो कर रहा था, <clears throat> ठीक है, anylasis में जो देख रहा था भाई उस हिसाब से तो मैं जीके देखने को नहीं मिला जो अपन anylasis में डेली देखते हैं, जहाँ से लोग बताते हैं। मैनेजमेंट के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन थे, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन थे, ये भी थोड़ी शायद कम थे भाई। यहाँ पे आप थोड़ा सा काउंटिंग करके देख जब तो भाई बात करें अपने मैथ्स की, तो मैथ्स में thirty one topic, thirty one question थे, ट्वेंटी क्वेश्चन आपके साइंस में थे, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन रीजनिंग में थे, ट्वेंटी वन क्वेश्चन जीके के थे, जो कि जीके का लेवल अभी मेरी शिफ्ट से मेरे को देखने को मिला, थोड़ा सा सीजीएल लेवल को टच कर रहा है वो। बात करें मैनेजमेंट की, तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछे गए थे, जो कि थोड़ी बहुत लॉजिकल भी थे, न्यूमेरिकल भी थे, और आय जीएसटी से भी क्वेश्चन बनने लगे, राष्ट्रीय आय बैंकिंग से भी यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं।
हिंदी भाई कल की थोड़ी सी मुझे, क्योंकि मैंने हिंदी भाई मैंने जिस तरीके से तैयार किया था आपकी लूसेंट हो गई, मतलब मैं अपने लेवल का बता रहा हूँ, हिंदी टेस्ट में मेरे ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी फोर ट्वेंटी थ्री आ जाते थे और मतलब हिंदी का मैंने एक टॉपिक नहीं छोड़ा था, फिर भी मुझे कल हिंदी थोड़ी सी भाई मॉडरेट देखने को मिली, क्योंकि हिंदी का जो उनका लैंग्वेज है पूछने का तरीका कुछ इस तरीके का, अगर आपका बेसिक बहुत ज़्यादा अच्छा है तगड़ा तो ही आप वहाँ पे बना पाओगे। मेरे लगभग 25 में से भाई 22, 23 लगभग सही हुए होंगे। जो पैराजम्बल आ रहा भाई वहीं थोड़ी मेरे को कन्फ्यूजन देखने मिली, क्योंकि भाई अगर इंग्लिश का पैराजम्बल है तो वहाँ आप थोड़ी रूल्स वगैरह फॉलो करके वहाँ पर देख सकते हैं। हिंदी का जो पैराजम्बल वहाँ आपकी पूरी भाषा पर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा वर्ण पहले रखना है कौन सा वर्ण बाद में रखना है, तो वहाँ मेरे को लगता है कि कहीं ना कहीं गलती वहाँ पर हुई है। हिंदी थोड़ी बहुत भाई भारतेंदु युग से भी, मतलब मैं आपको बताने वाला टॉपिक की सबसे पहले आप नंबर देख लीजिए। कंप्यूटर में पंद्रह नंबर का पूछा गया पर कहीं से लग नहीं रहा था, कंप्यूटर के क्वेश्चन थे पूरे एडवांस लेवल के क्वेश्चन थे। आपको ये दिख रहा है सी डी सी डी जबकि इतना बेसिक टॉपिक है पर उसने इतने अंदर से डीप पूछ लिया था। रैम रोम अपन पढ़ते कंप्यूटर कितना अंदर पढ़ लेते पर फिर भी वहाँ इतना डीप पूछ लेते वहाँ थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गया था। वायरस से भी क्वेश्चन आया था। इंग्लिश में भाई थर्टी क्वेश्चन थे आपके, थर्टी और मैं कहता हूँ भाई थर्टी टू क्वेश्चन थे लगभग। यहाँ पे एक दो नंबर कहीं से कम करना पड़ेगा, मैं थोड़ा सा एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा, पर थर्टी प्लस क्वेश्चन इंग्लिश के थे जो कि मेरे नंबर भाई यहीं पे कटेंगे, क्योंकि इंग्लिश का जो थोड़ा सा कल लैंग्वेज मुझे थोड़ी टफ देखने को मिली। पैराजम्बल भी इतनी आसानी से सॉल्व नहीं हो रहे थे, वहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था। खैर मैंने टाइम तो मैनेज कर लिया था, फिर भी ये अगर आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी है तो भाई आप तभी रिस्क लेना, नहीं तो आप टेस्ट बाकायदा लगाइए। टेस्ट कहाँ से लगाना मैं आपको ये भी बताऊँगा, आपका टाइम मैनेज कैसे, आप टाइम कहाँ कम पड़ सकता है, मैं आपको एक एक चीज़ बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले भाई इनके टॉपिक बता दूँ मैं आपको। डीआई से क्वेश्चन आ रहा है, डीआई से भाई कैलकुलेटिव क्वेश्चन आ रहा है, लगभग पाँच से छः क्वेश्चन था। हर एक डीआई को वहाँ पे कवर किया गया। पैरा आपका जब लाइन लाइन ग्राफ हो, पैराग्राफ वाला हो आपका, ठीक है, बॉक्स वाली, सर्कल वाली हो, थीटा वाली हो, परसेंट, मतलब हर एक डाई को जहाँ तक आपके डीआई को वहाँ पे उनने फोकस किया, मतलब हर एक क्वेश्चन वहाँ पे पूछा है। ज्यामिति से क्वेश्चन आया था, हाइट एंड डिस्टेंस से क्वेश्चन आया था। हाइट एंड डिस्टेंस अपन जो भाई नॉर्मल वाला पढ़ते हैं, मतलब पैंतालीस सिक्सटी डिग्री वाला, वहाँ पे उन्होंने पैंतालीस को भी ऐड कर दिया था, सिक्सटी को भी ऐड कर दिया था। और इस टाइप का क्वेश्चन मतलब कॉम्बिनेशन वाला क्वेश्चन बना के, मतलब रिसोर्स खैर सॉल्व आंसर आ गया था उसका, पर थोड़ा सा कॉम्बिनेशन वाला क्वेश्चन पूछ लिया था। नाव धारा से मतलब जो आपके भाई क्वेश्चन आ रहा है, चाहे आपके एक सब्जेक्ट ना हो, बाकी हर एक सब्जेक्ट का एक चीज़ कॉमन निकल के आ रही, वो दो टॉपिक को ऐसा कॉमन बना के पूछ रहा है कि जैसे कि अपन रेशो पढ़ते हैं तो परसेंटेज रेशो एक ही कंबाइंड हो जाती है, ऐसे भाई हर एक टॉपिक में वो चीज़ों को कॉमन तरीके से पूछ रहा है, उसकी लैंग्वेज इस तरीके से घुमा रही है। अगर आपका बेस बहुत अच्छा तो आप भाई अच्छा स्कोर कर पाओगे, ठीक है। साझेदारी से भी क्वेश्चन आया था, साझेदारी अकेले से क्वेश्चन नहीं था, इसमें भाई आपकी औसत भी खुशी, औसत भी डाल दिया था, अनुपात भी डाल दिया था और आपका परसेंटेज भी डाल दिया था। ऐसा साझेदारी का उन्होंने क्वेश्चन बनाया था। बीजगणित से क्वेश्चन आया था, औसत से क्वेश्चन आया था, अनुपात से क्वेश्चन आया था, बोडमास से क्वेश्चन आया था। बोडमास उन्होंने घातांक करनी, बार ग्राफ, मतलब भाई हर एक चीज़ को उन्होंने फॉलो कर दिया था बोडमास में। अगर आपका बोडमास पूरा कंप्लीट है और एक एक डाउट आपकी क्लियर है, यहाँ भिन्न भी डाल दिया, बार ग्राफ भी डाल दिया, कोष्टक भी, तीनों कोष्टक डाल दिया भाई आपके, ठीक है।
देख बहुत लंबा क्वेश्चन बना दिया था जिसको भाई टाइम टेकिंग क्वेश्चन था। अगर आपकी कैलकुलेशन बहुत अच्छी आपकी प्रैक्टिस थी तो आप ऐसे क्वेश्चन आराम से उड़ा दोगे। और एक चीज़ और भाई, वहाँ पे Exam Exam हॉल में पता नहीं कैसा एक प्रेशर टाइप का फील होता है आपकी, कितना ही आपने Exam दे दिया, मतलब कितना ही आपको एक्सपीरियंस, पर अगर आपका भाई एक अच्छा खासा अनुभव भी हो भाई, मतलब आपने अगर Exam को लेके बहुत ज़्यादा आपने टेंशन पाली और खासकर तो बड़ा Exam पटवारी है, आपको बहुत टाइम से आप उसके पीछे लगी और आपने अगर वहाँ टेंशन पाली तो भाई आपसे आता हुआ भी क्वेश्चन गलत होने वाला है, मैं आपको ये लिख के देता हूँ। आप बहुत कूल रह के पेपर देना, आपके भाई नंबर वहाँ से कर सकते हैं। आपसे जो भी आएगा वहाँ आपको खुद पे डाउट होगा कि भाई आपका वाकई में ये आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो एक चीज़ ये नोटिस कर लेना, आप बिल्कुल प्रेशर मत लेना भाई, जैसा भी Exam जाएगा अच्छा ही जाएगा, पर आप प्रेशर में आओगे तो आपका Exam बिगड़ेगा ही बिगड़ेगा, ये चीज़ मैं आपको लिख के दे रहा हूँ। तो आप वहाँ से थोड़ा सा कूल रहने का प्रयास कीजिएगा और चीज़ों को भाई आराम से पढ़िएगा, आप जल्दबाजी ना करिए, क्योंकि तीन घंटे आप मैनेज कर लोगे। कोशिश करना कि दो घंटे में पूरा पेपर हो जाए और हो जाएगा आराम से। आप थोड़ी स्ट्रेटजी को फॉलो करना है, मैं आपको बताऊँगा कौन सी स्ट्रेटजी है जिससे आपके नंबर बढ़ेंगे और आपको पूरा फॉलो करना है, ठीक है। यहाँ पे बात करें भाई घातांक करनी से क्वेश्चन आता है, समयकार हो गया, अल्फाबेटिकल सीरीज। मैथ्स में कैसी अल्फाबेटिकल सीरीज आप बोलोगे तो अल्फाबेटिकल जो सीरीज थी भाई मैथ्स में, यहाँ पे मतलब आपका समयकार पूछा था अल्फाबेटिकल सीरीज में कि P Q R S T score को इतने देर में करते हैं, एक्स वाई जेड स्कार को इतने देर में करते हैं, तो वाई जेड कितने देर में करेगा, ऐसा तो मतलब नंबर नहीं था, तो आप इसको आसानी से बना लोगे और आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो समय चाल दूरी से क्वेश्चन था, रेलगाड़ी, चार रेलगाड़ी भाई कैसा बनाया था, तीन से चार रेलगाड़ी उसी में डाल दिया था और उसकी चाल निकाला था, तो मतलब थोड़ा सा कैलकुलेटर था, बहुत लंबा चला गया था ये क्वेश्चन। बीजगणित से क्वेश्चन आ रहा है आपका सरलीकरण, जो आपका सरलीकरण भाई आपका बीजगणितीय सरलीकरण जो थी आपकी, मतलब जो एल्जेब्रे वाले समीकरण लगते हैं उससे भाई पूरा आपका कॉन्सेप्ट था, बहुत लंबा क्वेश्चन था। अगर आपका समीकरण आपने पूरे पढ़े हुए हैं, बीजगणित की जो आपकी सर्व समीकरण याद हैं आपको, तो वहाँ से आप बहुत ईजिली बना लोगे, नहीं तो भाई आपको बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है इन क्वेश्चन में, क्योंकि इतने लंबे आ रहे हैं, अगर आप सॉल्व करने बैठोगे तो एक क्वेश्चन आपका भाई कम से कम छः से आठ मिनट आराम से खा जाएगा। और आपको सर्वसमिका याद है तो आप एक मिनट से एक मिनट में अंदर आप उसको आराम से कर सकते हो। आयु से क्वेश्चन आए थे, प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन आता था, सी I S I पूछा था, पूरा कॉम्बिनेशन क्वेश्चन आया था सी I S I का। आपकी अगर मेथड अच्छी है तो इसको आसान, आसानी से आप निकाल लोगे। क्षेत्रमिति गोला आया था और आपका गोला से आया था और एक आपका शंकु से क्वेश्चन आया था, उसमें भी भिन्न वाले भिन्न वाले उसमें मतलब भिन्न टाइप के उनने ऑप्शन दे दिया था और उसमें जो आपकी नंबर ऑफ वैल्यू दी थी वो भी भिन्न में थी, तो वहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो गया था। साइंस की बात करें भाई, साइंस में बायोलॉजी में मुझे कल एक क्वेश्चन देखने को मिला, मात्र एक विटामिन का क्वेश्चन आया था, उसके अलावा भाई बायोलॉजी मेरे को तो एक क्वेश्चन देखने को मिले नहीं मिला। और प्रकाश अपवर्तन से क्वेश्चन आया था, न्यूमेरिकल से क्वेश्चन आया था, आपका सूत्र से क्वेश्चन आ गया था, रासायनिक अम्ल नाम पूछ लिया था, अम्ल क्षार से भी क्वेश्चन देखने को मिल गया था। गुरुत्वाकर्षण से क्वेश्चन आया था, यहाँ से गुरुत्वाकर्षण का न्यूमेरिकल पूछा था और आपका समय कार्य का न्यूमेरिकल आ गया था। पर्यावरण गैस और अपशिष्ट पदार्थ मुझे इतने याद है भाई साइंस के, इनके अदरवाइज भी क्वेश्चन थे, लगभग ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे गए थे, पर थोड़ा मुझे ये कॉमन टॉपिक लगे तो मैंने इनको लिख के ले आया था एडमिट कार्ड के पीछे, ठीक है।
उसके बाद भाई रीजनिंग की बात करें, आपकी twenty five question easy reasoning आई, आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी थी, आपको घबराने की जरूरत नहीं। वहाँ पे भाई रीजनिंग का थोड़ा सा लेवल अप हुआ है, एसएससी सीजीएल को टच करने का प्रयास है इस पेपर को। अब एक अप्रैल के बाद जो मैंने भाई पेपर देखा वहाँ पे लगभग सीजीएल लेवल को टच किया, क्योंकि अपन टेस्ट लगाते सीजीएल के तो अपन को क्वेश्चन भाई वहाँ से देखते हैं। और अभी जो Exam हुए सीजीएल के भाई कहीं ना कहीं मैंने थोड़ा सा उनको एक बार सॉल्व करने का प्रयास किया था, तो उस लेवल को यहाँ पे जीके और आपका रीजनिंग को टच किया गया है, ठीक है। मैथ्स भी थोड़ा बहुत कैलकुलेटिव है। तो रीजनिंग में भाई डायरेक्शन से क्वेश्चन आए थे आपके। डायरेक्शन में भी जो नंबर ऑफ टू डायरेक्शन रहती है कि आपकी जैसे कि हो गई पूरब हो गई, आपकी पश्चिम हो गई, उत्तर हो गई, दक्षिण हो गई, तो पूरा कॉन्सेप्ट आपकी जो सेकंड जैसे कि दक्षिण पूरब हो गई, उत्तर पूरब हो गई, आपकी पश्चिम उत्तर मतलब उत्तर पश्चिम हो गई, आपका पश्चिम, इस टाइप के पूरे आपके लॉजिकल तरीके से उन्होंने डायरेक्शन बनाया था। आपका अगर कॉन्सेप्ट अच्छा तो भाई आपको सॉल्व कर पाओगे, नहीं तो आप बहुत कन्फ्यूजन होते हैं इस वाले क्वेश्चन में। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आ रहे हैं, इनको आप थोड़ा सा देख सकते हैं। वर्ड अरेंज को क्वेश्चन, वर्ड अरेंजमेंट का क्वेश्चन आया था आपका, कोडिंग डिकोडिंग आई थी। कोडिंग डिकोडिंग बहुत टफ लेवल की थी, जहाँ तक भाई सब बहुत मतलब मेरे को तो टाइम आंसर आ गया था पर टाइम लग रहा था। आपकी कैलकुलेशन वाली है यहाँ पे, आपके लॉजिकल अगर आपके अच्छे हैं लॉजिक तो आप इनको कर लोगे। पर यहाँ पे भाई नंबर ऑफ वैल्यू बहुत बड़ी थी, चार डिजिट में थी, और जो आपके अंतर आए थे वो स्क्वायर में, स्क्वायर के बाद उनका जो अंतर था उनका अंतर था, जैसे कि आपके यहाँ पे अंतर दो का स्क्वायर, यहाँ पे चार का स्क्वायर, यहाँ पे सोलह आ गया, यहाँ पे चार आ गया, इनका भी अंतर लेके बारह का घन निकालना था। ऐसे करके भाई वहाँ पे लॉजिक लगा था। इसको लगभग मेरे को छः मिनट लग गया था, तो थोड़ा सा टाइम टेकिंग हुआ था ऐसे क्वेश्चन। इस टाइप के क्वेश्चन भाई मेरे को चार से पाँच क्वेश्चन देखने को मिल गए थे, तो यहाँ पे बहुत टाइम लग गया था, जो लगभग सीजीएल लेवल के रहते हैं। नंबर सीरीज से क्वेश्चन आए थे, अल्फाबेटिकल सीरीज आई थी, मिसिंग नंबर आपकी आकृति आई थी, आकृति चार क्वेश्चन थे। इसमें भी भाई पूरे ऑप्शन जो थे लगभग दो क्वेश्चन ऐसे थे जिनके ऑप्शन मैच नहीं हो रहे थे, और वहाँ पे लगभग उन करेक्शन की जरूरत थी। जहाँ तक मेरे साथ मैंने इंग्लिश हिंदी दोनों चेक कर लिए थे, वहाँ से भाई जो दो ऑप्शन वहाँ पे मैच नहीं हो रहे थे। मिसिंग नंबर जो आ रही थी आपके भाई, इसमें भी थोड़ा लॉजिक आपका अच्छा लगने वाला है, क्योंकि इस टाइप की जो मिसिंग नंबर आते हैं यहाँ पे दे देता है, यहाँ पे दे देता है, यहाँ पे छोड़ देता है, और यहाँ पे आपको पूछ लेता है कि यहाँ पे क्या है। इस टाइप की मिसिंग है, यहाँ पे सर्कल वाले भी मिसिंग आ रही है, मिसिंग नंबर। इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे पूछने को मिल गए थे रीजनिंग में। ऐसे क्वेश्चन अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है भाई, इसको आराम से कर लोगे। इस क्वेश्चन का तो भाई मैं देखते ही लॉजिक लग गया था, जब मैंने भाई मतलब लॉजिक तो बहुत तगड़ा था इसका, पर एकदम से एक अप्रोच आ गई थी कि इस टाइप का क्वेश्चन था। इसमें भी भाई अंतर था, उसका वर्ग निकालना था, उसका घन निकालना था, इस टाइप से मतलब मुझे दिख गया था, तो मैं आसानी से मैंने दो सेकंड में इसको लगा दिया था। फिर भी भाई अगर लॉजिकल पकड़ में नहीं आता तो उसमें मैं लगभग छः से आठ मिनट यहाँ पे मैं खपा सकता था, ठीक है। तो मतलब ऐसा है कि अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, आपको क्वेश्चन देखने से भी सॉल्व करना पड़ेगा, आपको थोड़ी सी भाई रिक्स एंड रिक्स वाली ट्रिक तो भाई यूज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि भाई हर एक क्वेश्चन को आप सॉल्व करने बैठोगे तो आपका पेपर तीन घंटे का बनेगा ही नहीं, क्योंकि पेपर को इस टाइप से डिजाइन किया गया आपका, अगर आप उसके हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने बैठोगे तो आपको टाइम बहुत ज़्यादा लगने वाला है और आपके क्वेश्चन बहुत सारे छूटने के चांस रह जाएंगे, ठीक है। तो आपको कुछ क्वेश्चन में रिस्क भी लेना पड़ेगा, और साथ ही भाई आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी तो आप वहाँ से देखते ही आपको पता चल जाएगा भाई वर्ग हो रहा, अंतर का वर्ग हो रहा, आपको भाई ये चीज़ तो देखते ही पता चल जाती है, तो आप वहाँ से आप बना लोगे। मिसिंग नंबर अंदर बाहर वाली सेटिंग आ रही है, यहाँ पे आठ लोगों को बिठा दिया था और अंदर बाहर पूछा था कि किसका मुँह कहाँ पे है, इस टाइप से क्वेश्चन आ गया था। <clears throat> जीके के 25 क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। जीके कल का भाई मेरे को तो बहुत टफ लगा, आपको आप जिसकी प्रैक्टिस है, जिसका अच्छा जीके तो उसके लिए बात नहीं, पर मेरे को तो अच्छा तगड़ा लगा क्योंकि मैंने भी अच्छी खासी तैयारी की थी जीके भी, काफ़ी लंबे समय से जीके को फॉलो कर रहा हूँ और आपके रिवीजन भी बहुत अच्छा करके गया था। एमपी का क्वेश्चन, एमपी का Exam है MP patwari पर दो क्वेश्चन एमपी के मात्र पूछे गए थे, वो भी हिस्ट्री से फॉलो किया गया था, एक चोल वंश का था, एक गुप्त वंश का क्वेश्चन था। करंट अफेयर से छः से छः से सात क्वेश्चन थे, इसमें भी नियुक्ति वगैरह पूछ ली गई थी। नियुक्ति भी भाई यहाँ पे आपकी अंतर्राष्ट्रीय नियुक्ति के बारे में पूछ लिया था। इंडियन हिस्ट्री से चार क्वेश्चन आ गया था। वर्ल्ड करंट अफेयर से यहाँ पे तीन क्वेश्चन थे और यहाँ पे एसएससी जीके को फॉलो किया जा रहा है। यहाँ पे मतलब लगभग भाई क्वेश्चन तो थोड़े बहुत याद नहीं आ रहे हैं, पर मैंने प्रयास किया यहाँ से इनको फोकस किया जा रहा है। और इनके क्वेश्चन जो मुझे याद थे वो भी मुझे कन्फ्यूजन में, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए थे, उनकी लैंग्वेज भी मेरे को समझ में नहीं आ रही थी, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे बना लिया था, ठीक है। उसके बाद ये जो मैंने जो मैंने एडमिट कार्ड के पीछे लिखा था भाई, आखिरी के मेरे पास लगभग दस मिनट बच गए थे, मेरा पूरा पेपर अटैम्प्ट हो गया था, मैंने उसको दो बार रिवाइंड भी कर लिया था, तो मेरे पास दस मिनट जो बचे थे मैंने भाई क्वेश्चन देख देख के लिख लिया था, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश में लगभग मुझे जो मेरी दुखती नस थी पहले से इंग्लिश, मैंने बहुत प्रैक्टिस किया था, फिर भी भाई इंग्लिश तो ऐसी है पहले से पढ़े नहीं है, अभी पटवारी को देखते हुए पढ़ना स्टार्ट किया तो भाई यह कहीं ना कहीं यहाँ पे नंबर की रिस्क थी और वो ही हुआ कि इंग्लिश का ने वेटेज बढ़ा दिया है एक तारीख से, थर्टी प्लस की इंग्लिश आ रही है, मेरे में तो थर्टी प्लस की आई थी। और जो इंग्लिश की लैंग्वेज है भाई बहुत टफ ज़्यादा, मतलब अगर आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी है, जैसे आपका बैकग्राउंड इंग्लिश ही है और आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो तो भाई इंग्लिश आप आसानी से कर लोगे। अगर आपने भाई अभी नया नया इंग्लिश पढ़ना स्टार्ट किया है तो आपको दिक्कत जाने वाली, क्योंकि इंग्लिश का इस तरीके से उन्होंने भाई कॉन्सेप्ट डाला है, आपके एक एक रूल्स भी आपको याद है और आपका कॉन्सेप्ट अच्छा, आप मतलब घुमाने वाली एक क्वेश्चन वहाँ पे पूछ रहे हैं। पैराजम्बल इस तरीके से पूछा गया था कि हर एक लॉजिक फेल हो गया था, फिर भी वहाँ पे भाई पूरा वो हिट एंड ट्राई वाली मैटर काम आई थी, आपके ऑप्शन एलिमिनेशन से आप इनको कर सकते हो, फिर भी वहाँ पे इनको टाइम लग रहा था बहुत ज़्यादा। छः से छः क्वेश्चन थे लगभग यहाँ पे, पर बहुत टाइम टेकिंग क्वेश्चन थे। वर्ड अरेंजमेंट से क्वेश्चन आ गया था, नरेशन से थे, वॉइस से था, क्वेश्चन टैग से क्वेश्चन था आपका, एंटोनिम सिनोनिम से क्वेश्चन थे। इसी से मैं भाई इन एक दो टॉपिक और आए, उनको थोड़ा मेरे को ध्यान, मतलब उनको उन टॉपिक के क्वेश्चन देख के मेरे को समझ में नहीं आ रहा था किस टॉपिक के, क्योंकि कॉम्बिनेशन टाइप से बना के पूछा था, ठीक है। तो थोड़ा सा आप यहाँ पे अपने हिसाब से थोड़ा मैनेज कर सकते हैं आप रिव्यू देख के। पर इंग्लिश का थर्टी थर्टी टॉपिक यहाँ पे पूछे गए थे लगभग, वो थर्टी क्वेश्चन पूछे गए थे और इन टॉपिक ये कॉमन थे, यहीं से लगभग लगभग ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन यहीं से आ गए थे, तो थोड़ा सा आप यहाँ पे समझ सकते हैं। बात करें कंप्यूटर की, कंप्यूटर का लैंग्वेज इतनी टफ, मतलब टफ तो नहीं कह सकते आप, मैं मैं सिर्फ अपने हिसाब से बता रहा हूँ क्योंकि मेरी जो तैयारी थी, मेरी, मतलब मैंने सोचा था भाई उससे तो बहुत हाई लेवल का कंप्यूटर पूछा जा रहा है, सीजीएल लेवल, मतलब एक अच्छा लेवल टच किया जा रहा है कंप्यूटर का भी। यहाँ पे अपन जो सीडी वगैरह पढ़ते हैं, आप सीडी आपने कितना ही डीप पढ़ लिया, पर यहाँ पे इतना डीप पूछ लिया था उसने, ठीक है। क्वेश्चन भी थोड़ा सा समझ में नहीं आ रहे थे। रैम रोम से क्वेश्चन आ गया था, वायरस से क्वेश्चन आया था, सही जोड़ी, ठीक है। एक क्वेश्चन मतलब दो तीन क्वेश्चन तो उनके ऐसे थे भाई हिंदी में देख नहीं रहे थे, हिंदी में देख ही नहीं रहे थे, इंग्लिश में देख रहे थे। वहाँ पे इंग्लिश तो ऐसी थी कि मतलब इंग्लिश की लैंग्वेज इस तरीके से घुमाया था उनने कि थोड़ा सा वहाँ पे आपको इंग्लिश अगर आपकी अच्छी तो वहाँ पे आप कर लोगे। मैंने इंग्लिश थोड़ा सा पढ़ लिया था तो इंग्लिश से वहाँ पे मुझे कोई ऑप्शन दिख गए थे, बाकी तो यहाँ पे पूरा क्वेश्चन ही गायब था, सिर्फ ऑप्शन थे यहाँ पे। तो ऐसी दिक्कत भी यहाँ पे देखने को मिल रही। और कौन सी दिक्कत मैं आपको यहाँ पे बताने का प्रयास करूँगा।
उसके बाद भाई भाई हिंदी, हिंदी की लैंग्वेज थोड़ी सी मतलब कुल मिला के ओवरऑल पेपर की बात करें तो भाई पेपर थोड़ा सा हाई हो गया है। बात एक अप्रैल की आ गई तो एक अप्रैल से पेपर का बढ़ने का चांस था ही, और वो ही हुआ है कि अब पेपर हर दिन बढ़ेगा। आपका जितना आगे Exam है उस उतने हिसाब से आपको लेवल अप टफ देखने को मिल गया था। स्टार्टिंग के पेपर थे वो वाकई में ईजी थे, मतलब नंबर वहीं पे आए हैं। और मेरा जो Exam मतलब मेरे Exam में मेरा सेंटर में मेरा हाईएस्ट नंबर था, मैं आपको बताने वाला कितना नंबर था, ठीक है, मैं आपको बताऊंगा आगे। भारतेंदु युग से क्वेश्चन था, इतिहास से क्वेश्चन था, पैराजम्बल से यहाँ पे हिंदी में क्वेश्चन था, पैराजम्बल इतना मतलब ऐसा था कि आपको वहाँ पे अगर आपका बेसिक अच्छा, आपकी एक एक वर्णमाला अच्छी तो भाई यहाँ पे आप लगा लोगे, ठीक है। आपका वैसे इतना टफ भी नहीं था, आप देख लोगे अगर प्रैक्टिस अच्छी है तो वहाँ पे आप कुछ लगा सकते हो। वर्णमाला से क्वेश्चन था, मात्राएं से क्वेश्चन था, पूरा का पूरा सेंटेंस दे दिया था, वहाँ पे छोटी छोटी मात्राएं लगी थी और उन मात्राओं से देख के आपको क्वेश्चन टिक करना था। ऐसे क्वेश्चन भी आ रहे हैं तो यहाँ पे आप मात्राएं वगैरह बहुत अच्छे देख सकते हैं। छोटे छोटे कॉमा हो गए, अल्पविराम हो गए, ठीक है, आपके क्वेश्चन मार्क हो गए, क्वेश्चन टैग हो गए, यहाँ से आपके क्वेश्चन देखने को मिल रहे थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लगभग चार क्वेश्चन देखने को मिल गए थे। कारक चिन्ह से क्वेश्चन था, तत्पुरुष समास से क्वेश्चन देखने को मिल गया था। बात करें मैनेजमेंट की, मैनेजमेंट भाई मतलब ज़्यादा क्वेश्चन थे, लगभग अठारह बीस क्वेश्चन, लगभग वो पच्चीस ही मान सकते हो, आपको बीस क्वेश्चन भी कह सकते हो भाई। यहाँ पे पच्चीस भी मैंने भाई थोड़ा सा मेरे को ऐसा लगा कि पच्चीस क्वेश्चन थे, क्योंकि वहाँ पे न्यूमेरिकल जो थी वो मैथ्स जैसे लग रहे थे। यहाँ पे आपको ट्वेंटी क्वेश्चन मान सकते हो। मैनेजमेंट का लेवल थोड़ा सा ऐसा आ रहा है कि आप वहाँ से दस क्वेश्चन आराम से कर लोगे, दस क्वेश्चन पूरे लॉजिकल हैं, आपके लॉजिक अच्छा है तो पर दस क्वेश्चन थोड़े तगड़े आ रहे हैं, उनकी लैंग्वेज थोड़ा समझ में नहीं आ रही। यहाँ पे लॉजिकल तरीके से पूछा, न्यूमेरिकल भी ऐड किया गया है, आपके राष्ट्रीय आय के सूत्र, सूत्र आपको याद होना चाहिए, ठीक है। जीएसटी से क्वेश्चन आया था, जीएसटी निकालने का सूत्र भी पूछ लिया था भाई, ठीक है, राष्ट्रीय आय का सूत्र भी आ गया था। तो मैनेजमेंट उतना ईजी भी नहीं है, आप फिफ्टी परसेंट मैनेजमेंट आराम से बना सकते हो, फिफ्टी परसेंट में ही आपको दिक्कत आ सकती है। अगर आपका लॉजिक अच्छा है तो आप वहाँ से भी आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो ओवरऑल पेपर की बात करें भाई, मेरे को पेपर का लेवल कल से तो मतलब कल से थोड़ा सा अप देखने को मिल रहा है। अब हर दिन पेपर का लेवल शायद अप हो सकता है, क्योंकि पेपर अब थोड़ा सा, क्योंकि anylasis का भी थोड़ा सा प्रभाव पड़ता है, हो सकता है पेपर अप, ठीक है। तो आप थोड़ी अपनी तैयारी को भी मजबूत करें भाई, क्योंकि यहाँ से पेपर अप होगा और आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप थोड़ा सा रिलैक्स होकर तैयारी करें, आपका पेपर अच्छा जाएगा। कुछ पॉइंट है, फटाक से उनको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। चलिए भाई, कैसा रहा 2 अप्रैल का Pettern? पेपर तो भाई मॉडरेट रहा है, ठीक है, पेपर मॉडरेट रहा है। यहाँ से पेपर अप होने के चांस है, वो ही हुआ है, पेपर हर दिन अप होगा। और ऐसा नहीं हो कि 25 मार्च तक, मतलब 25 अप्रैल तक आपका पेपर एक हाई लेवल तक पहुंच जाए। अगर आपको anylasis में भी उतना ध्यान देना है और आपकी रिवीजन में भाई ज़्यादा कमांड बना के रखिए, आपका बेसिक अच्छा है, अपने कॉन्सेप्ट अच्छे से रिवाइज किए हैं, तो भाई आपको वहाँ से पेपर में दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। आप अगर भाई anylasis के भरोसे रहे, सिर्फ वो टॉपिक जो बता रहे हैं वो भी पढ़ते रहे, तो भाई आप बर्बाद हो जाओगे, क्योंकि वो टॉपिक जो आ रहे हैं, मतलब जो anylasis में बताते हैं वो नहीं आते, ठीक है, इर्द गिर्द ही आते हैं उनसे। जैसे कि भाई डीआई के क्वेश्चन अपन डेली पढ़ रहे हैं कि anylasis में आ रहे हैं, डीआई के क्वेश्चन आए पर इतना लॉजिकल तरीके से आए कि आपकी अगर प्रैक्टिस बहुत अच्छी आपने डीप में की हो तो आप डीआई से कर लोगे। जैसे कि anylasis अपन देखते हैं भाई कि डीआई के क्वेश्चन आए, सीआई के क्वेश्चन आए, एसआई के क्वेश्चन आए, ठीक है। एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ आपको मैं। तो जो क्वेश्चन आएंगे वो बेसिक तरीके से क्वेश्चन आएंगे, आप anylasis देख लोगे। जो अगले दिन आप पेपर देने जाओगे क्वेश्चन तो इन्हीं से आएंगे पर डीप पूछेगा, ठीक है। इतना डीप पूछ लेगा कि आप अपने हल्का फुल्का तैयारी की है तो भाई यहाँ से आपके क्वेश्चन कटेंगे। आपने जैसे कि आज भाई लगभग आप लेवल मान सकते हैं सेकंड लेवल का क्वेश्चन आया है, जैसे टू टाइप पढ़ते हैं अपन, तो आपकी शिफ्ट में पूरे चांस है कि भाई फोर टाइप का क्वेश्चन आएगा। आप यहाँ देख सकते हैं आपने जो बुक भी परचेस की होगी वह वन टाइप टू टाइप ऐसे टाइप के क्वेश्चन रहते हैं। अगर आज क्वेश्चन आया सेकंड टाइप का तो कल पूरे चांस है कि फोर टाइप का क्वेश्चन आएगा, इतना लेवल आप, आप मान सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। क्या नया Pettern add हुआ भाई? जी हाँ, नया Pettern, क्योंकि नए नए टॉपिक भी यहाँ पे देखने को मिले थे मेरे को, तो मैं बोल सकता हूँ कि Pettern अब चेंज हो रहा है, तो आपको अपने हिसाब से तैयारी को चेंज भी करना पड़ेगा। बहुत सारे क्वेश्चन के टॉपिक जो ऐसे थे नए टॉपिक पूछे गए हैं, चाहे आपका हिंदी हो, चाहे आपका कंप्यूटर हो, कंप्यूटर के साथ आपका मैथ्स हो, मैथ्स में भी नए टॉपिक आ गए, रीजनिंग में भी नए टॉपिक आ गए हैं, जीके में भी भाई लगभग चेंज होता ही जा रहा है हर दिन, ठीक है। साइंस में भी आपके देख सकते हैं आपके गुरुत्वाकर्षण को भी अब ऐड कर लिया गया, तो आप कह सकते हैं कि हर एक सब्जेक्ट में भाई आपके एक से टॉपिक नए टॉपिक पूछे जा रहे हैं। ओवरऑल पेपर भाई लगभग हंड्रेड क्वेश्चन तो वो ही आ रहा है, पर हंड्रेड क्वेश्चन से अस्सी से सौ क्वेश्चन भाई वहाँ पे हेर फेर हो रहा है, वहाँ पे लेवल का अब ज़्यादा हो रहा है, ठीक, तो आप वहाँ देख सकते हैं। प्रॉब्लम सबसे बड़ी क्या आ रही है लैब में, सर्वर की दिक्कत आ रही है, आपकी फिंगरप्रिंट मैच नहीं हो रहे हैं, ठीक है। लोगों को भाई घंटों घंटों खड़ा रहना पड़ रहा है वहाँ पे, अगर फिंगर प्रिंट मैच नहीं हो रहा है, मेरे भी फिंगर नहीं आ रहे थे, मेरे को बहुत ज़्यादा समय तक वहाँ पे खड़ा होना पड़ा था। सिस्टम बार चेंज मतलब चेंज करवाना पड़ा था, क्योंकि सिस्टम भी वहाँ पे फ्लेक्स हो रहे थे बार बार, बंद हल्के फुल्के, मतलब बंद चालू बंद चालू, स्क्रीन स्क्रीन जो थी बंद चालू दिख रही थी, ठीक है। और थोड़ा सा वहाँ पे मतलब थोड़ा सा एनवायरनमेंट भी उतना खास नहीं था, थोड़ी मतलब ऐसा था कि डस्ट बहुत ज़्यादा थी वहाँ पे, तो थोड़ी आप समझ सकते हैं एलर्जी वगैरह थी। उसके बाद भाई कंप्यूटर का प्रॉब्लम था और आपकी फिंगर प्रॉब्लम आ रही थी, और आपकी जो वेरिफिकेशन होता है आपके लास्ट में वहाँ से बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन वहाँ से भी। और एक चीज़ और आ रही थी, मैंने आपको कल बताया था, आपके सिस्टम में जब आप सेव एंड नेक्स्ट करते तो भाई वहाँ पे बहुत ज़्यादा सेव एंड नेक्स्ट करना पड़ता तब जाके वहाँ पे आगे हो रहा था। मतलब हर एक क्वेश्चन में आपको लगभग ट्वेंटी सेकंड का एक्स्ट्रा टाइम, पंद्रह से बीस, दस से पंद्रह सेकंड का तो आपको आराम से टाइम लग रहा था, तो वहाँ पे मतलब सर्वर डाउन होने के कारण वो नेक्स्ट ले नहीं रहा था। इस टाइप से कुछ प्रॉब्लम आ रही थी जो मेरे को देखने को मिली, ठीक है। Score कम होने का कारण जहाँ तक भाई ये भी हो सकता है कि बायोमेट्रिक फिंगर में थोड़ा सा आपका माइंड भी डाइवर्ट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आपकी आ, बार बार स्क्रीन फ्लिक्स हो रही थी और आपकी नेक्स्ट वहाँ आपके आपके देख, देख सकते हैं पंद्रह पंद्रह सेकंड आपके हर एक क्वेश्चन में वहाँ पे थे, तो टाइम का भी बहुत बड़ा इशू आ गया था कि टाइम वहाँ पे कम पड़ने लगा था, ठीक है। किन बातों का ध्यान रखना है जहाँ से आपके दस प्लस क्वेश्चन आराम से जाएंगे। उसके बाद उसके बाद भाई किन गलतियों को आपको नहीं करना है, आपके दस प्लस क्वेश्चन कहाँ से गलती भाई आपको क्या क्या नहीं करना, आपको पेपर में भाई कोशिश ये करना है कि आपको पूरा कूल माइंड से बैठना है। आप अगर आपने हल्की भी गड़बड़ाहट की या आपने अपने घबराने के प्रयास किए तो भाई आपके नंबर वहाँ से आराम से कम होने वाले हैं। आप बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा, आपके नंबर आराम से कम होंगे, क्योंकि भाई वहाँ से आता हुआ भी क्वेश्चन आपको ऐसा लगेगा, मतलब Exam का फील ही ऐसा रहता है क्योंकि Exam बड़ा है और अपने बहुत उम्मीद लगा के बैठे पटवारी से, तो तैयारी भी की भाई उस हिसाब से। अगर आपकी तैयारी नहीं होती तो आप बहुत नॉर्मल जाते, पेपर कूल होकर देख के आते, कोई दिक्कत नहीं। पर आपने लंबे समय से तैयारी की, आपको बहुत उम्मीदें हैं कि आपका पेपर अच्छा जाएगा, क्योंकि भाई आपने तगड़ी मेहनत की, दिन और रात एक किया है, तो आपको लगेगा और लगना भी चाहिए, ऑब्वियस सी बात है भाई, क्योंकि अगर मेहनत की तो पेपर अच्छा ही जाना चाहिए। पर इसी के पीछे अपन टेंशन नहीं लेते कि भाई अगर पेपर बाई चांस बिगड़ा तो क्या होगा, ये जो टेंशन वहाँ पर आपकी क्वेश्चन पर इफेक्ट करती है, ठीक है। आपसे इतने इजी क्वेश्चन भी भाई मेरे से तो ऐसा हुआ थे जो आपके बोडोमास के क्वेश्चन भाई आंसर आ नहीं रहे थे, क्योंकि छोटी छोटी स्लिम मिस्टेक्स हो रही थी मेरे से, कई बार चैप्टर वाले में हो रही थी, तो वहाँ से भाई वो पूरा पूरा का पूरा गलती थी कि मैंने कोई ज़्यादा हेडेक पाल लिया था वहाँ पे क्वेश्चन, क्योंकि टाइम भी वहाँ पे माइनस होते जा रहा था। और आपको पेपर अटैम्प्ट कैसे करना है ये आपको फिर से बताता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो लंबी होगी पर आपको भाई बेनिफिट यहाँ से देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो कूलों के पेपर देना आपको भाई पेपर क्वेश्चन की पूरी अटैम्प्ट करना है, यहाँ से आपको कूल सबसे बड़ा यही टॉपिक है, आपको कूल रह के बैठना है, आपसे पूरे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। और उसके बाद Score कम होने के कारण ये भी हो सकता है, और सबका अलग अलग ओपिनियन रहेगा कि Score कम होने का कारण क्या है, पर आपकी बेसिक अच्छा आप कूल होके पेपर दोगे भाई आपका पेपर वहाँ से अच्छा ही जाएगा। गलती क्या नहीं करना है, बिल्कुल घबराना नहीं है भाई, आपको आराम से पेपर सॉल्व करना है, हर एक क्वेश्चन को पढ़ना है, क्वेश्चन को डबल बार पढ़ना है, और जो नहीं वाले क्वेश्चन रहते हैं ना भाई उनको बहुत प्यार से पढ़ना है, यहाँ गलती मत करना। ये बहुत सारे नहीं वाले क्वेश्चन आते हैं, अपन शुरू में पढ़ते हैं और लास्ट में नहीं को इग्नोर कर देते हैं और हो भी जाता है वो अपनी हमें मतलब नॉर्मल सी प्रॉब्लम ही है भाई, नहीं वाले को अपन इग्नोर कर देते हैं और आगे बढ़ के अपन डायरेक्ट आंसर देते हैं, पर वहाँ पे नहीं पूछा रहता है तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना नहीं वाले क्वेश्चन में। लगभग भाई ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन आपके नहीं वाले आ जाते हैं और वहाँ पे आपको क्वेश्चन देखने को बहुत ज़्यादा गड़बड़ देखने को मिल जाती है। मेरा Score बताता हूँ आपको, ठीक है। तो बात आ गई है भाई, कुल मिला के ये था पूरा आपका ओवर ओवरव्यू, ठीक है। तो बात करें Exam की, Exam भाई मॉडरेट लेवल का है, आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपका पेपर बहुत अच्छा जाने वाला है। बात करें भाई मेरे Score की, मेरा Score उतना खास नहीं रहा, मुझे तो उम्मीद थी कि लगभग भाई 150 प्लस ही तो जाए कम से कम, पर वहाँ मेरा Score भाई 122 ही रहा है, 132 नंबर ही आए हैं मेरे, जो कि भाई मेरी उम्मीद से तो बहुत ज़्यादा कम है। यहाँ मुझे थोड़ा सा डिमोटिवेशन हुआ है, पर क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको गलती नहीं करनी ये सब चीज़ें, यहाँ पे आप आराम से 10 प्लस आराम से कर सकते हैं, आप 140 प्लस आराम से पहुँच जाओगे। कट ऑफ का कुछ नहीं कह सकते क्या जा सकती है, पर आप बना सकते हो भाई अपने हिसाब से। और जो 132 तो पूरे सेंटर में हाईएस्ट मेरा था, इसके बाद भाई 110 नंबर थे एक के, मैंने वहाँ पे लगभग पूछा था, क्योंकि वहाँ पे लगभग जो जहाँ मेरा सेंटर फंसा था वहाँ पे लगभग 15 लैब तो थी, वहाँ पे 15 मतलब उतने खास उतने ज़्यादा बच्चे भी नहीं थे, तो वहाँ आराम से चीज़ें पता चल गई थी। 132 मेरा ही था, और उसके बाद मेरा Score तो ये था।
टेस्ट आपको लगाना है कि नहीं, अगर आपका भाई दो दिन बाद पेपर तो आप टेस्ट बिल्कुल बंद कर सकते हैं, क्योंकि टेस्ट में बस वही है कि आपकी मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, और बस मैथ्स रीजनिंग ही है और आपका इंग्लिश हो गया, यहीं पे आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो रही है। बाकी सब्जेक्ट भाई आपके कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं, अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छा है और आपने रिवाइज किया हो तो आपके आराम से नंबर बन जाएंगे। आप मैथ्स रीजनिंग इंग्लिश का भरोसा कर सकते हैं टेस्ट में। और टेस्ट भी भाई एक अच्छे लेवल का टेस्ट लगाओ, यहाँ पे नंबर कम हो जाए चल जाएगा, वहाँ नंबर कम नहीं आना चाहिए। टिप्स तो भाई आपकी यहाँ पे मैंने कवर कर दी, तो वीडियो बहुत लंबी होने के कारण यहाँ पे इसको मैं रोकता हूँ। आपके क्या डाउट हैं आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और टेलीग्राम चैनल अपना स्टडी पॉइंट ब्लॉग बन के नाम से आपको मिल जाएगा, इसको आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। और आने वाली स्टडी पॉइंट ब्लॉग वन के नाम से आपको मिल जाएगा। आने वाले शिफ्टों के भाई एल एस आपको देता रहूँगा, आपके कब Exam है आप ज़रूर कमेंट करके बता सकते हैं। और आपकी क्या डाउट है ये भी आप कमेंट करके बताइएगा। और आप किस Exam की तैयारी कर रहे हैं आगे, इसको भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। और एमपी के आप कोई भी Exam को टारगेट करते हैं भाई जरूर सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, यहाँ पे आपको टाइम टाइम अपडेट मिलती रहेंगी। तो भाई कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा। ये था आपका ओवरऑल पेपर का anylasis जो कि मैंने आपके सामने पूरा निचोड़ रख दिया हूँ। यहाँ से आपको बहुत सारे बेनिफिट देखने को मिल जाएगा। पॉइंट है ये गोल्डन पॉइंट है भाई, इनको ज़रूर ध्यान में रखना। यहाँ से आप भाई कुछ नहीं कुछ दस प्लस आराम से करके आओगे, ये मेरी गारंटी है। आप चीज़ों को आराम से पढ़ना, आपसे बनेंगे क्वेश्चन भाई। इतना ईजी भी हार्ड नहीं आ रहा है, बस ये कि गलतियों के कारण पेपर में गलती हो जाती है तो वहाँ पे नंबर कम हो जाते हैं, ठीक है। उन गलतियों को ध्यान रखोगे तो आपके आराम से दस प्लस क्वेश्चन हो जाएंगे। तो वीडियो को रखते हैं भाई यहीं तक। कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताइएगा। और अगर चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो तक के लिए, जय हिंद।